ठीक है तो यह हमारे पास यह टेक्स्ट है हमने यहां पर जंप लिखा हुआ है अब मैं सबसे पहले इसका रेस्टराइज कर लेता हूं इसको कि इस पर मैं सारी चीज़ अपलाई कर सोगों तो यह रेस्टराइज करना बहुत एजी है आपको यहां पर राइट क्लिक करना है लेयर पर और यह आजाता है आपका रेस्टराइज टाइप तो इसके अंदर सीदा रिस्टराइज हो गया अब इसमें कुछ चेंज नहीं कर पाओगे अब एक इमेज जैसे लेयर होता है वैसा यह लेयर क्रेट हो गया है ठीक है उसके बाद हमें जाना है सेलेक्ट टूल प पर इसको select कर लिया आप उसके बाद move टूल से अगर आप इसको move करोगे तो इस तरह किसे slice होगा slice करने के लिए आपको simple इस तरह किसा आपको move करना है और control डी कर लो तो यह इस तरह को slice लगेगा आपके mind में आपके चलना चाहिएगा आपको slice कैसे करना है अगर for example मुझे इस टाप से कुछ slice करना है तो इसको भी से delete भी कर दोगे तब यह वही वाला same effect आपको दिखेगा लेकि सबसे best effect यह होता है कि आप simple तरह को select करो और इसको दो पार्ट में इसको divide करो और move tool से आपको simply इसको move करना है ऐसे करोगे तो इस टाप को हो जाएगा अगर आपको उपर की तरफ करोगे तो यह कुछ इस टाप से आपको slice करना कैसे है ठीक है तो हमने finally slice करना सीख लिया अब मैं आपको बताऊँगा कि इस slice effect को आप रियल चीजों पर जब बैनर पोस्ट कुछ भी बनाते हो तो उस पर इसका effect कितने अच्छे तरीके से आप यूज कर सकते हो जो कि देखने में काफी जादा amazing लगता है ठीक है उसकी लिए मैं यहां पर एक new document यहां पर ले रहा हूं और new document में मैं 1200 का एक मैंने new document यहां पर ल दिख रहा है ठीक है अब इस picture को मैं इस लेयर पर move कर रहा हूं तो यह यहां पर आ गया है हम इसका side थोड़ा चोटा कर लेता हूं तो यह कुछ steps यहां पर दिख रहा है ठीक आपको पता है control T से जब आप करोगे तो वहां साई चोटा बड़ा कर सकते हो कुछ भी कर सकते हैं ठीक है अब मैं यहां पर इसका background को background के साथ थोड़ा सा प्ले कर रहा हूं आज को gradient effect बहुत जादा चल रहा है तो आप भी यहां पर simply कर सकते हो यहां पर जाके background पर double click करें उसका unlock करना है और उसके बाद आपको सीधा जाना FX पर right click करना है और सीधा जाना gradient overlay पर वहां जाके आप color का जो selection है वह color का effect है आप select कर सकते खुछ से तो यह वाला भी काफी अच्छा लगता है यह वाला effect पर काफी अच्छा लग तो इस टैब से आप इसको कर सकते हो इसमें पिंक मुझे यह वाला नहीं लेना था मुझे इसमें यह वाला पिंक लेना है और यह काफी जादा अच्छा लगता है देखने में ठीक आप यह बहुत जादा अच्छा लगता देखने में तो मैंने यहां पे जो मेरा blue वाला effect यहां पे जादा सही लग डाता तो मैं simply यहां पे blue वाल एफेक्ट पर आ गया हूँ yellow और blue का जी combination है यहां पर मैं simply आ रहा हूँ और इसको मैं यहां पर okay कर दिया है तो guys हमने slice करना दो सीख लिया है अब उसका पहला first use मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप एक fashion या किसी मैं simply यहां पर लिखने वाला हूँ sell और मैं Gotham का जो bold है वो मैं font यहां पर ले रहा हूँ और मैंने this font का size इतना increase कर दिया और इसको मैंने इसके पीछे ले लिया simply अब मैं control T प्रेस करूंगा और इसका जो है control प्रेस के वह इसका direction थुरादा चेंज करूंगा इस तरीके से क और ज्यादा कुछ नहीं करना आपको इतना लिखना है अब आपको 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 सिंपली first slice मैं यहां से कर रहा हूं यहां से लेक किया यहां किया और मैंने इसको यहां कर दिया अब मूव टूल से आपको सिर्फ एरो की से left right up down वाले arrow की से आपको मूव करना है तो मैं थो है थोरा सा इसको left की तरफ लेके जा ंओ और थोड़ा सा मैंने यहां पर up कर दिया तो कुछ this type का effect create को गया एक और slice मैं यहां पर कड़रा हूं और इसको मैं right की तरफ मूव करूं इसको मैं left के तरह मूव कर्या था तो यहकुछ this type सा हमें दिख रहा है! एक और आप यहां पे slice लगा सकते हो और इसको आप फिर से आप इसको right के थरा move कर सकते हो तो यह कुछ इस type का effect यहां पर यह create हो रहा है simply आप टेक्स को आप इस तरीके से effect create कर सकते हो और आपको एक और text यहां पर add करना है तो आप simply यहां पर लिख दो say 20% off यहां पर लिख सकते हो ले रहा हैं स nasıl ले से जब अढों टैफिस और उर उर वजब निए वस्ताः कि उप क्राइब अग्रोथ कि मैं से लुग है अन्युक्त के निधे रहे हैं और मैंने इसके नीचे simply off लिख दिया ठीक है तो यह आपका एक fashion related banner आपका यह त्यार हो गया समझवाब आप यहाँ पर simply आपको फ्लाइट लिखना है तो फ्लाइट 20% off और अगर आपको लग रहा है कि background के साथ तो प्ले कर दो करो गया आप रहा है तो एक इसके साथ प्ले कर सकते हैं जैसा में आपनांधा अपको बना सकते हो हूं afterwards आपी जयदा साहील रहेगा को दीखने को फर्स्स तरीके से जो जोस्राइस का उसक तो सकते हूं उस पहला तरीके साब उसको यूज कर सकते वह मैंने आपको करके दिखा दिया अब इसी में आ pot सेकेंन कलर मैं यहां पर ग्रीन कलर यहां जो की तेखने में काफ़ी साही लग यहां तो यह सकते ही निखरार और अब कर सका तो सिरसके लिए यह कुछ एक से कर रहा है को ऑप झाल दिक है स operate कर रा हंब का ओव्वा तरिक जा को से डिया इस दरत पर तुल अब फिलार इसको लेयर को मैं हाइड कर रहा हूं और मैं यहां पर लिख रहा हूं 20% लिख रहा हूं और इसका मैंने size increase कर दिया हूं अब मैं इसको बोल्ड कर लेता हूं इसको बोल्ड है वह मैं यहां पर लेड़ा हूं तो यह कुछ इस टाइप से हमें यह कुछ दिख रहा है ठीक है अब मैं यहां पर simply इसको रेस्टराइज कर रहा हूं और मैं इसको slice कर रहा हूं और यहां पर control X और control V कर रहा हूं मलग कट और पेस्ट कर रहा हूं इसको थोड़ा सा इसके ऊपर लेके जा रहा हूं हमें इस पार नीचे नहीं करना हमें इस पार इसके ऊपर लेके जाना है और उसके बाद simply आपको drop shadow करना है यहां पर और shadow को इस तरब से इस तरब लेके जाना है आपको अज़ा है तो यह एक तो यह एसा लगा है कि यह कट हुआ है लेकिन यह ऐसा लगणा है कि हम अब लगण कट होके इसके उपर आया हुआ है तो जो देखने में काफी ज्यादा सही लग रहा है अब यहां पर टेक्स्ट को अने वल कर लेता हुआ इसका एफेक्स वाले एफेक्ट को और यह कुछ इस टायब से दिखे रहा हैं और हमें यहां पर ऐसे जगह पर सब्सक्राइब करना है कि पढ़ने माय एकि एक यह लिखने के वाले है और इसके वाद में आप चाहादो तो चोटा कर लाते हैं और इसको स्ट हम एक हम यहाँ एक ऍाठ करना है कि तो आzd लगे है तोब आप लोगों पता है सएड़ कैसे क्रिट करता हूम मैं और मुस्स साधी वीडियो मैंने सअधी किया है तो आप वहां से इसको सीख सकते हों और यह कुछ इस टाइप से यह कुछ दिख गए है तो हमने यहां पे एक सैडो क्रेट कर लिया जो काफी सही लग रहा है ठीक है तो आप इस तरीके से भी आप यूज कर सकते हैं स्लाइस किया उसके बाद ड्रॉप सैडो कर लिया तो काफी रियल जैसा फील आपको देने लग जाएगा ठीक है तो सेकंड एफेक्ट हमने से फुलाज़ करता हूं और इस लिए को भी मैं फिलाल हाइड कर रहा हूं और इसका बैक-गर्ण गोंड़ को थोरा सा मैं चेंज कर रहा हूं किस्योर कि अलग में तो इसके लिए मैं रहल्का सा यहां प्रया डॉआट उन और से बिश्याव इंची एडिया है उसको मैं हलका स आप चाहूँ तो चेंज कर सकते हो, मैं भी यहां पर चेंज कर रहा हूँ, तो इस टाप को दिख रहा है, आप यह कुछ इस टाप से दिखेगा, जो कि देखने में ये भी काफी कूल लग रहा है, ठीक है, अब ये थर्ड एफेक्ट में, स्लाइस एफेक्ट का मैं आपको बत यहां पर सीधा वाला फॉंट ले रहा हूँ, जो कि इस तरीके से है, ठीक है, अब आपको स्लाइस करना है, तो सिंपल आपको यहां पर राइट क्लिक करेंगे, और यहां पर स्लाइस करना है, और स्लाइस करने के बाद मैं कॉर्नर से इसको स्लाइस कर रहा हूँ, और मैं इ तो मैं इस को doch करूंगा तीकर और इसका खलर जो टेक्वलभ धलर आपको में में स्थेट चल्डर करना जहांसे की आप इसेच्ट करना है यहां पर अवर में आपको इस को सेट करना विजर कर खाया है जही होगा को चोफा कॉल Inside पर एक और मैं यहासे स्ला इस कर रहला हूं और हम हमेरा ड़िट करना है और इतना भी अक्तेक्ष इसस चलता रहा है और उसके बाद मैं उस लाइन को मैं कॉपी करूंगा और मैंने इसको यहाँ पर इसको इस तरीके से सेट किया तो यह कुछ इस टाइप से अब हमें कुछ यह दिख रहा है ठीक है आप जितना मन चाहाँ उतना ऐसे एफेक्ट क्रियेट कर सकते हो और इस लाइन को इस लाइन पर कुछ टेक्स लिखोगे और भी ज्यादा अच्छा लगेगा जैसे हमने यहाँ पर लिख दिया अब लिमिटेड ओफर लिख दिया और मैं इसका साइज कर दिया और मैं इसको इस तरीके से मूव कर देए जोगी लाइन पर ही आहे पूरा का पूरा और आपने इसको size छोटा कर लिया और इसके बीच का gap हमने increase कर दिया तो यह कुछ इस type से अब हमने कुछ बनता हूँ दिख रहा है और simply हमने यहां पे इसको on कर लिया तो कि कुछ इस type से दिख रहा है हमने और यह भी देखने में काफे ज़ादा cool लग रहा है अब आप च्छाओ तो और भी चीज़े एफक्ट क्रियट कर सकते हो आप सैप को भी स्लाइस कर सकते हो तो सिंपली मैं यही वला ओडी सेलेक्ट हैं database or मैं यह वलाấp बिले रहा हूं और इसको मैंने यहां से इसको ड्रॉ कर दिया और इसको मैंने इस तरीके से मैंने इसको टर्न कर दिया और इसका भी कलर में कुछ इसी से मिलता जूलता कलर डे रहा हूं कि इस बैगराउंड पर अच्छा लगे था आप ब्लू भी यहां पर ले सकते हो तो फारी जाब मैं यह चुर्श है में कुछ इस टैप से क्लिशी वाला ईफ्यक्ट भी आप बोल सकते संधी हो कि जलीच और लित अगा है हो इतनी विजिबिलिटी रखनी है तो यह भी सही लग रहा है कि तोटली आपके उपर है कि आपका डिजाइन क्या है आप किस इमेज की उपर काम कर रहे हो और वहाँ पर कैसा स्लाइस एफेक्ट सही लगेगा बस मैंने आपको आपको मुझे यूज बताना था है कि इसको आप इसी तरीके से यूज कर सकते हो जो कि आज करके ट्रेंड में है और ट्रेंडी है काफी जादा और एक और कोशन जो आप लोगा ने बहुत बार मेरे से पूछाए कि मैं फोट जहां पर यह लोगो में यहां पिक कर रहा हूं सेव कर लिया और मैं इसको यहां पर लेकर आ रहा हूं और सिंप्ली मैंने यहां करते है आप देख सो यह स्मार्ट आपजेक्ट है तो आपको इसको रिस्टराइज करना है और मैं साइल लेयर को फिलाल आफ कर रहा हूं कि द इसको इस तरह पूब कर दिया तो यह हमारा हम स्लाइश एफेक्ट हो गया आप इसको स्मार्ट ऑबजेट में आप इसको अर। हो गया है सिंप्ली मैं यहां पर इसको अन करता हूं तो यह कुछ इस टैप से दिख रहा है मैं यही वाले एफेक्ट अपने थामनेल में हर जग यह वाले एफेक्ट यूज करता हूं जो कि देखने में काफी जादे कूल लगता है